हेलो तो यार हम भी ग्रीनी स्क्रीन के सेट अप में कुछ जादा ही बौर्ड हो चुके थे तो सोचे कुछ नेचुरल ही करते हैं और वैसे भी गाओ का यही तो मजा है तो यह वाला कैसा लग रहा यार उससे बहतर या कैसा कमेंट में जहुड बताईएगा बाकी तो बच्पर में दो लोग हजामत करते थे तक्निकी सेवाएं ना ही देता था और पीता जी कानून विवस्था बच संभालते थे और ना पता नहीं कब क्या हो जाए कौन जानता अच्छा है मेरा बाल नहीं है नहीं तो मेरा भी हालवा होता है वैसे तो हम लोग छेलोन में बाल दाढ़ी कटःफाने जाते ही लेकिन अगर आघ तो ये गूसे है वहां यानि कि हजाम यानि बारबर को देखने वाले हैं जो कि देखने के बाद आप जब भी बाल दाधी कटवाने जाएंगे तो यही वीडियो आपको याद आएंगे तो पहला यह है कि इन भाई साब को सैलून में सोना महंगा पर गया तो भाई साब सोने नहीं आए तो बलकि बाल कटवाने आए थी यह बात भूल गय थे फिर एंगरी बारबर ने अपना एंगर दिखाया और बीना फेशवास का इसे दोडाला तो मैं आपको सेलून में बजाने वाले नाई तो दिखाई दा हूँ लेकिन सेलून में एक और चीज बजाने वाला होता है वो होता है स्पीकर तो यह है टॉर्च लाएं बुलूथूथ स्पीकर इसमें एक बुलूथूथ स्पीकर में जो भी होना चाहिए फंशनाल्टी सब सब कुछ मिल जाता है एक लैंप भी होता है काफी सॉफ्ट लाइट के साथ यह सिंपल टच के साथ लाइट चेंज करता है और यह आपको मिल जाता है 479 में और अगला मेरे पास यह जेप्रोनिक्स डीलाइट पोटेबल स्पीकर जी है यह ब्लुटूथ और एफेम संसं के काफी उनीक है और साउंड भी काफी अच्छा है इसा और यह आपको मिल जाता है 569 में और अगला है मेरे पास जेप्रोनिक्स के तरफ से आने वाला यह जेप घॉंटी और इसमें भी आपको यूस्वी माइक्रो एच्डी एफेम बुलूटूथ का फंसन मिल जाता है इसमे प्राइब करता है तो इसमें लाइट तो देखी रहे है बाकी यह मिड वोल्यूम पर ठीक ठाक साउंड करता है तो इन सारे प्रड़क्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से जाकर भाई कर सकते हैं बाकी वाट्सप से भी ओर्डर कर सकते और इस इंडिपेंडेंस टे चला है बुलबुल फ्रीडम सेल जो की 15 अगस्त तक रहेगा जहां आपको मिलेगा अप्टू 75% आप अपरेल्स गैजेट्स फूटवेर वगरे वगरे पे जी हां आजादी के जसन के साथ बाई वन गेट वन फिडी और संदार डिसकाउंट ए मतलब यहां सोय तो समझोगा है पता नहीं बारबर को तलवार का कुछ ज़्यादा ही सौक था इसलिए तलवार से बाल कटना शुरू कर दिया है खर बात यहीं पर खत नहीं होती अब ही आपको दिखाएंगे आरी से बाल काटता हुआ सही सुना आपने देख लीचे भाई यहां पर बाल कटवाने वाले को यह बात देना चाहिए यह मतलब ऐसे जान जोखिम में डाल कर कैसे कैसे सौक पाल रखे अब एक काट पहले से रखा है बस आरी घुमा रहे वीडियो बनाने के लिए अब कर देखावा है लेकिन ऐसे टकले पर ऐसे हतियार फिर ना यह भी बड़े कलेजी की बात है लेकिन बात और आगे बढ़ती है और यह कुलहारी से बाल कटना यह कैसा नमूना पंती है इन्हें देखकर यहीं लग रहा है कि अब नाई और कसाई में कोई अंतर नहीं रहा मतलब अगर ऐसे सेलून में हम जाये तो दरवाजे से ही लोट जाई यह स्पोच कर कि यह लोग बाल काटने वाले नहीं गरदन काटने वाले है ऐसे नाई से भगवान ही बचाए और आज कि हमारे इस वीडियो में के लिस्ट में कुछ हैसे भी नाई है जो कि कुछ ज़्यादा ही मल्टी टैलेंटेड है मतलब एक साथ दस केंची चलाना आम बात नहीं है देखे चला भाई इससे अच्छा तो हम अपने बालो को आग लगा ले इन चाचा की तरह वावावावावाव सिल्फ फार कटिंग हो रहा है लेकिन ये चाच्छा खुद से कर रहे है नहीं तो कभी कभी किसी बच्चा का फार कटिंग जो होता है सलुन में तो गलती से कुछ यूँ भी हो जाता है भाई खेती में तो आग लगी चुका था लेकिन बच गया नाई ने अपना कसाई पना दिखाया और बुझा दिया आग लगे हुए मतलब फायर ब्रिगेट को नहीं बुलाना पड़ा लेकिन कभी कभी मूड ना होता है तो कुछ ऐसे भी सरारत हो जाते हैं कर दो कर दो यहाँ कर दो भी कर दो भाई ने पूरा पानी डाल लिया फिर भी नाई जोस में है मैं बोलता हूँ कि आप नहां क्या हो ना वैसे आपने कटोरा कार्ट तो सुना होगा कुछ यूँ और देखा भी होगा हो सके तो कटवाया भी होगा लेकिन ये कटोरा कुछ अलग लेबल का जा रहा है ये देखे क्या कटिंग है भाई लेकिन आप लोगों को एक और चीजसे मैं कंपेरिजन करके दिखाना चाहता हूँ कि आप इसमें और इसमें फरा अंतर करके बताए कि क्या कुछ अलग दिख रहा है कुछ भी मतलब भाई हमारे तरफ तो इसमें भूसा रखा जाता है बैलो गायों को खिलाने के लिए लेकिन ये जहुरी नहीं कि हमेंसा नाई को ये गुस्सा है कभी कभी बाल कटवाने वाले को भी गुस्सा आ जाता है और ऐसे इस्थिती में शेप्टी जुडिये और ये शेप्टी का नया तरीका दे गए पढ़ते के पीछे क्या है? नाई है मतलब फटा पोस्टर निकला ही रो और इधर फटा चाता निकला नाई समझ गया भाई तो बस वीडियो को यही पर end करते हैं, end मतलब आप लोगों का काम बाकी है और वीडियो को लाइक करिए तब तक हम आप लोगों का सवाल गुलगप्पे से पूछते हैं ध्यान दिजेगा तो आज का सवाल है द्रिस्यम कुमार जी के तरब से और इनका पूछना है कि बाप ना भैया सबसे बड़ा रुपाया, सभी बात है क्या, यही बताएगा बाप और भाइया से रुपाया बड़ा हुने कै तो बाद की बात है, लेकिन मौदे जी रात को उठकर यह बॉलतीए कि मेत्रों पांस और हजार के नोट बंध हो जाएंगे, बस उसे दिन नोट का ठेर काकज का डेर हो गया भ pantalla घखो, सो टकी की कि एको की 1500 टका तो बंत हो चुका था तो बस दोस्तों वीडियो को यह पे एंड करते हैं आप लोगों को पसंद आया होगा जोड़ बताएगा और कुछ ऐसे इंसिडेंट और कुछ ऐसे नाई कभी आपको मिले थे वो भी बताएगा एक बार हमें मिले थे भाई साब मुंडी थोड़ा करते हैं गुलगप्य के लिए सवाल छोड़ के जो जाईएगा तो इन सारे प्रोड़क्ट के लिंग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप जाकर वहां से बाई कर सकते हैं तो बस आज के लिए इतना ही जहिंद